दोस्तों, आज हम बात करने वाले बहुत ही लग्जरी हाउस की, जैसा कि आप ये प्लान देख रहे होंगे, इसी मॉडल को डिस्कस करेंगे। इसमें मैंने टेक्सचर वगैरह का भी यूज़ किया है। अगर मेन गेट की बात करें, वो भी आप बहुत ही स्टाइलिश देख रहे होंगे, पूरा प्रॉपर तरीके से डिज़ाइन मैंने क्रिएट किया है। यहाँ पर थ्री साइड क्लोज्ड है, फ्रंट में बेहतरीन सा एलिवेशन मैंने दिया है, साथ साथ पूरा डिज़ाइन करके आपको मैंने ये मॉडल दिया है, जैसे कार पार्किंग वगैरह, गार्डन वगैरह, सारी व्यवस्थाएँ आपको यहाँ पर मिल जाती हैं। मैं बता दूँ, इसका साइज़ जो है थर्टी क्रॉस सिक्सटी फिट है, तीस बाई साठ फीट में यह प्लान है। इसका कॉस्ट क्या लगेगा बनवाने में वो भी मैं बताऊंगा, साथ साथ पूरा इसको डाउनलोड कैसे करना है, इसका साइज़ वगैरह सारी डिटेल मैं डिस्कस करूंगा, सिर्फ बने इस वीडियो में। और मैं हूं पवन झाकड़ और आप देख रहे हैं अपना चैनल small house plan. अगर आपने दोस्तों अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है लेटेस्ट एंड अपडेट वीडियो पाने के लिए, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको लगातार अपडेट वीडियो मिलते हैं, Modern House मिलते हैं, Luxury House मिलते हैं, जैसा भी आप चाहते हैं वैसा। और दोस्तों मैं पेड सर्विस भी चलाता हूं, अगर आप हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पर मैं आपसे बात करके आपकी रिक्वायरमेंट को समझ करके आपके अकॉर्डिंग हाउस क्रिएट करता हूँ। लेकिन वहाँ पर आपको 50% पेमेंट एडवांस देना होता है, तभी आप बात करें, अन्यथा ना करें, क्योंकि आपका भी टाइम वेस्ट होता है और हमारा भी। तो आपका इसका विशेष ध्यान रखना है। लेकिन आपको पेमेंट केवल हम ही को करना है, जब आपकी हमसे बात हो जाए तभी आप पेमेंट करें, अन्य व्यक्ति को आप पेमेंट बिल्कुल ना करें। तो चलो जो आज का मॉडल है उसे पूरा डिस्कस कर लेते हैं। मैं दिखा देता हूँ आपको, फ्रंट से देखने में आपको ऐसा मिलेगा, थ्री साइड क्लोज्ड है, ये मेन डोर वगैरह, इसका सभी टेक्सचर मैं अभी दिखाऊंगा। तो सबसे पहले ग्राउंड फ्लोर की अगर बात करें तो ये ग्राउंड फ्लोर है। यह चीज़ें कुछ चीज़ें दोस्तों मैंने ये फर्स्ट फ्लोर की दिखा दी। ये देखिए आप जो पिलर टाइप को देख रहे हैं, इसे आप इग्नोर करें, ये फर्स्ट फ्लोर का है दोस्तों। डिजाइनिंग के पर्पज़ से कुछ चीज़ें क्रिएट की, ये फर्स्ट फ्लोर के लिए है, अभी फिलहाल आप इसे इग्नोर कर सकते हैं। तो मेन डोर ये है दोस्तों, यहाँ पर बड़े से मोटे मोटे से पिलर मैंने दो बनाए हैं जो मेन डोर लगाया है। यहाँ से आप अपनी पार्किंग कर पाएंगे, स्लोप है यहाँ से कार पार्किंग। और ये गार्डन एरिया पूरा है, जैसे आप स्लोप से अंदर आते हैं तो ये देखिए मेन डोर आप स्टाइल, ये आपकी कार पार्किंग के लिए स्पेस। और इधर साइड में दोस्तों ये आपका गार्डन है, ये चारों तरफ रेलिंग टाइप की मैंने दी, ये गार्डन एरिया है। यहाँ पर पेड़ पौधे जो भी चाहें वो लगवा सकते हैं। अगर हम इस पूरे एरिया की बात करें, ये वाला जो साइज है लगभग 20 फीट जगह दोस्तों मैंने छोड़ रखी है आगे, इसे उसी में कार पार्किंग गार्डन ये डिटेल पूरा क्रिएट किया है। बात बाकी जो 30 बाई 60 प्लान था तो अब बचता आपका 30 बाई 40 फीट में। तो 30 बाई 40 में मैंने ये पूरा डिजाइन किया है। ये इसका दोस्तों मेन डोर जिससे एंट्री करेंगे, ये आपका एक विंडो दिया है, बताएंगे क्यों। तो अभी ये जैसे आप एंट्री करते हैं मेन डोर से, ये देखिए टेक्सचर वगैरह मैंने दिया है, प्रॉपर तरीके से बड़ा सा विंडो दिया है। इससे जैसे एंट्री करते हैं तो आप आ जाते हो हॉल में। ये सबसे पहले आपका मिल जाता है बड़ा सा किचन, जो कि फ्रंट में विंडो और इसका डोर है जो अंदर से मैंने दिया, बड़ा सा किचन लगभग 10 बाई 10 का, उसी के बगल में 10 बाई 8 का आपका एक बड़ा सा लग्जरी अगर हम बात करें, इसको अगर डिजाइन करवाएंगे तो आपका बाथरूम है। इसके बाद ये आप आ जाते हैं गैलरी के माध्यम से हॉल में। दोस्तों मैंने यहाँ पर ये क्लोज नहीं किया, ये आप बड़ा सा एक हॉल देख रहे होंगे, यहाँ पर अपना टीवी, गेस्ट रूम वगैरह जो भी चाहे पूरा एक डाइनिंग हॉल क्रिएट कर सकते हैं। इसलिए मैंने यहाँ पर वॉल नहीं दी है, जिससे आप प्रॉपर तरीके से विंडो भी बड़ा सा दिया है, जिससे पूरा आप ग्लासेस के माध्यम से ओपन कर सकें, पूरा प्रॉपर तरीके से वेंटिलेशन हो सके। तो इसीलिए यहाँ विंडो या डोर नहीं दिया, केवल हॉल टाइप का है। आप यहाँ पर अपना डाइनिंग हॉल बड़ा सा क्रिएट कर सकते हैं। और ये आपका बड़ा सा बेडरूम। अब हम बात करते हैं स्टेयर्स की, तो ये आपकी स्टेयर्स गई है दो टर्न्स में आप ऊपर पहुँचे, उसके नीचे आप स्टोर रूम क्रिएट कर सकते हैं। नीचे बात करें तो पंद्रह बाई पंद्रह के बड़े बड़े बेडरूम आपको दो देखने को मिल जाते हैं। तो इस अगर हम बात करें ग्राउंड फ्लोर पे दो बेडरूम आपको बड़े से, एक बड़ा सा डाइनिंग हॉल, साथ में एक बीच में हॉल जिसमें आप अगर प्रॉपर वेंटिलेशन और करना चाहते हैं तो बीच में आप बड़ा सा एक जाल रखवा सकते हैं, इसमें प्रॉपर तरीके से ऊपर से धूप वगैरह आती रहे। फ्रंट से मैंने बड़े बड़े विंडो दी है, इससे आपका कोई प्रॉब्लम ना हो। ये आपका किचन, ये लेट एंड बाथ, पूरा डिज़ाइन ये आपका बनकर आ जाता फर्स्ट फ्लोर का। अब हम बात करते हैं इसके सेकंड फ्लोर की। तो ये इसका सेकंड फ्लोर है। ये आप जो देख रहे हैं ये सिर्फ टेक्सचर की वजह से मैंने ऊपर वाली पार्ट के डिजाइनिंग के कुछ पार्ट्स हैं जो आपको एक्स्ट्रा मटेरियल देख रहे होंगे। जैसे भी स्टेप्स के माध्यम से ऊपर आते हैं तो वही सेम टू सेम, सिर्फ जो यहाँ पर डाइनिंग हॉल तो अब मैंने क्लोज कर दिया है, बड़ा सा बेडरूम क्रिएट कर दिया है, इसलिए डोर और विंडो दे दिया है। और फ्रंट के एलिवेशन की बात करें तो वही है, इधर जो आपका किचन था वो मैंने यहाँ रिमूव कर दिया, एक बड़ा सा बालकनी यहाँ क्रिएट कर दिया है। ग्लास का देखिएगा आप विंडो देख पा रहे हैं, ग्लास का रेलिंग, और ये डिजाइनिंग के पार्ट है। ये टेक्सचर मैंने यूज़ किया बड़ा सा एक विंडो। तो ये पूरा फर्स्ट फ्लोर हो जाता है। वही सेम चीज़ें, ये एक बेडरूम, यहाँ पर तीन बेडरूम मिल जाते हैं, लेट एंड बाथ। किचन फिलहाल मैंने यहाँ से रिमूव कर दिया है। अब हम बात करते हैं इसके लास्ट फ्लोर की। तो लास्ट फ्लोर आपको देखने को ये मिल रहा होगा, चारों तरफ चार फुट का बाउंड्री, और ये जो स्टेयर्स थी उसको ढकने के लिए गुमटी बनाया। साथ साथ आपका जो यहाँ पर किचन था, बेडरूम, तो उसको कंबाइन कर दिया, एक बड़ा सा बेडरूम बना दिया, इसमें विंडो दे दिया, ये छत हो गया, ये रेलिंग है ग्लास का, ये टेक्सचर आप पूरा देख पा रहे होंगे, लकड़ी का टेक्सचर है दोस्तों। आप जब घर की फिनिशिंग करवाते हैं तब ये सारी चीज़ें यूज होती है। पहले आपको स्ट्रक्चर बनवाना पड़ेगा, फिर फिनिशिंग के बाद आप टेक्सचर वगैरह यूज़ कर पाते हैं। तो ये पूरा तीस बाई साठ में luxury house plan with car parking with garden वगैरह मिल जाता है। तो ये जानकारी या वीडियो कैसा लगा, मैं पसंद आपको लगा या नहीं लगा जरूर बताएं। साथ साथ वीडियो को लाइक से जरूर करें। अगर आप इस मॉडल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारी जिप फाइल डाउनलोड कर सकते हैं, हमारी वेबसाइट से लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वहाँ पर आपको कुछ पेमेंट करना हो अगर आप इस पूरे मॉडल को डाउनलोड करके इसे बनवा सकते हैं। तो ये पूरा मॉडल कैसा लगा वीडियो जरूर बताएं, कमेंट करके जरूर बताएं। साथ साथ वीडियो को लाइक से जरूर करें। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thanks for watching.